इस वीडियो को देखने से पहले Student Darbar के चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें। जी हाँ, इस वीडियो को देखने से पहले Student Darbar चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें। बीत गईलू साल पुराना, बीत गईलू ईयर, आज मनावतनी हमन के होली के न्यू ईयर। बधाई बा यहाँ सबके मनबा मन के नियर, बनल रहे सबके वही तरे जे तरह होली के रंग लाल हरियर पियर। सिर्फ ख्वाहिशों से नहीं खिलते हैं फूल झोली में, अपने कर्म की साख को हिलाना होगा। अरे कुछ नहीं होगा कोसने से अंधेरे को, अपने हिस्से की दीपक खुद ही जलाना होगा भाई। सच्चाई कभी लाचार, सच्चाई लाचार हो सकती है पर कभी हार नहीं हो सकती। हैप्पी होली। जिस दिन होलिका जलाई जाती है उसे छोटी होली कहते हैं। उसके एक दिन बाद पड़ने वाली होली को हम बड़ी होली कहते हैं। होली बुराई पर अच्छाई की जीत है। जी हाँ दोस्तों, होली बुराई पर अच्छाई की जीत है। जिस तरह होली का महत्व, होली में रंगों का महत्व होता है, उसी तरह होलिका दहन का भी एक अपना महत्व होता है। हम बुराई रूपी अंधकार को अग्नि में जलाकर राख कर देते हैं और सच्चाई रूपी प्रकाश को पूरे संसार में फैलाते हैं। होली से संबंधित अनेक कथाएं प्रचलित हैं। आपको तो प्रहलाद एवं हिरण्यकश्यप की कहानी बहुत पहले से ही मालूम होगा। एक पृथ्वी पर राजा था जो बहुत ही शक्तिशाली एवं बलवान था। वह सिर्फ अपना ही पूजा करवाने देना चाहता था। यदि कोई भी व्यक्ति ईश्वर की पूजा करता था तो उसको जिंदा ही मरवा देता था या आग के कुंड में फेंकवा देता था। लेकिन उसके ही अपने घर में एक बालक जन्म लिया जिसका नाम प्रहलाद था। वह ईश्वर की ही भक्त करना शुरू कर दिया। बार बार हिरण्यकश्यप उसको मना किया, लेकिन प्रहलाद नहीं माना और ईश्वर की भक्ति कर, करने में विलीन हो गया। यह देखते हुए हिरण्यकश्यप के मन में एक विचार आया, क्यों न प्रहलाद को हम मरवा दें या उसको आग में जिंदा जलवा दें। इसकी भी एक कहानी है, क्योंकि उसकी बहन का नाम होलिका था और होलिका को ऐसा वरदान मिला था कि आग उसे कभी जला नहीं सकती है। इसीलिए उस, उसके दिमाग में यह विचार आया कि होलिका के गोद में प्रहलाद को बैठा करके आग में भेज दिया जाए, जिससे कि प्रहलाद जल जाएगा और होलिका बाहर आ जाएगी। लेकिन यह विचार उसका ठीक उल्टा हो गया। होलिका तो आग में जल गई, लेकिन प्रहलाद आग से बाहर आ गया। अर्थात होलिका रूपी बुराई उस आग में जलकर समाप्त हो गई और प्रकाश रूपी सच्चाई अर्थात प्रहलाद आग से बाहर निकल गया। अर्थात यूं कहें कि तभी से समाज की बुराइयों को दूर करने के लिए होलिका जलाई जाती है, जिससे समाज रूपी अंधकार को या समाज रूपी अंधकार रूपी वस्तुओं को होलिका में डाल दिया जाता है और उसको शुभ मुहूर्त दे करके जलाया जाता है। और होलिका कैसे जलाई जाती है, उसमें गांव के तमाम लड़के होते हैं जो जगह जगह से लकड़ी इकट्ठा, गोईठा, तमाम प्रकार की जलने वाली वस्तुएं इकट्ठा करते हैं।
फटे पुराने कपड़े इकट्ठा करते हैं और एक सार्वजनिक स्थान पे होलिका दहन प्लेस बनाते हैं और शुभ मुहूर्त देख करके होलिका दहन करते हैं। अर्थात बुराई रूपी होलिका को दहन करके ज्ञान रूपी प्रकाश को पूरे संसार में, प्रहलाद रूपी प्रकाश को पूरे संसार में फैलाते हैं। उस होलिका।